हरियाणा में नतीजे आने शुरू हो चुके हैं। इस समय Aditya Surjewala जी हमारे साथ हैं। आदित्य जी, क्या लग रहा है, आपने माथा टेका, क्या कामना आपकी है, क्या लग रहा है, क्या एनालिसिस है?
परमात्मा का आशीर्वाद और पर, चल लेना और उनके चरणों में चलना जब से हम छोटे बच्चे होते हैं हम सबको सिखाया जाता है। क्योंकि आप कोई भी भगवत गीता पढ़िए, गुरु ग्रंथ साहिब पढ़िए, एक चीज़ हमें बताई जाती है कि हमें लोगों की सेवा करना है। राजनीतिक तौर से इस चुनाव से हमें व्यक्तिगत सरकार चलाने का और लोगों की सेवा करने का मौका मिलता है, लोगों की ज़िंदगी बेहतर बनाने का मौका मिलता है। गरीब आदमी, आम आदमी, किसान, मजदूर, छोटा दुकानदार, मातृशक्ति, युवा शक्ति, इन सब की ज़िंदगी बेहतर बनाने का मौका मिलता है। इस भाजपा सरकार ने पिछले दस साल में अपने राज के आम आदमी की, गरीब आदमी की मदद की नहीं है, लेकिन कांग्रेस पार्टी और मेरे खून में इन सब का नाम चलता है और रात को सो नहीं पाता, इनकी चिंता होती। तो मैं जानता हूँ आज भगवान तो क्या वोटरों की कृपा से और उनके आशीर्वाद के साथ कांग्रेस पार्टी बहुत बड़ी बहुमत से सरकार बनाने वाली है और क्योंकि वो एक बार फिर से अपने हरियाणा को, अपने कैथल को एक विकास, न्याय और सच के रास्ते पे चलते हुए देखना चाहती है।
बीजेपी आपको बीजेपी आपको विदेशी बता रही है कि आप तो राजी नहीं थे, लेकिन आपको परिवार की साख के लिए, परिवार की नाक के लिए यहाँ पर चुनाव के लिए उतारा गया, लड़ना पड़ा।
दो चीज़, एक तो भाजपा सरकार, भाजपा नेताओं के पास अपने खुद के काम की बात करने के लिए तो कोई काम ही है ही नहीं। काम की राजनीति होनी चाहिए, काम करके दिखाओ और फिर बोलो देखो मैंने पिछले पाँच साल में, दस साल में ये ये काम किए, इसके आधार पर मुझे वोट दीजिए। भाजपा सरकार काम करती नहीं, उन्हें काम करना आता नहीं, तो वो ये पर्सनल अटैक परिवार पे, व्यक्ति पे जो अटैक करती है, उसके हिसाब से राजनीति करती है कि देखो ये बाहर पड़ा है, फलाना पड़ा है। मैं बाहर पढ़ा, काफ़ी मेरे इतने सारे युवा शक्ति भी तो बाहर पढ़ रहे हैं, क्योंकि इस भाजपा सरकार ने हमारा भविष्य खत्म कर दिया है। लेकिन जब मैं बाहर पढ़ा, मैंने देखा ये युवा शक्ति वहाँ भी खुश नहीं है, बहुत बुरी स्थिति में रहते हैं, बारह-बारह घंटे दो नंबर में मजदूरी के काम करते हैं, खाना पीना मिलता नहीं, कच्ची ब्रेड अंडा खाते हैं और घर की उन्हें बहुत ज़्यादा याद आती। लेकिन वो बोलते हाँ बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि बेरोजगारी चालीस प्रतिशत पे पहुंची हुई है, इसलिए मेरे साथी बाहर जा रहे हैं और वो बोलते हैं हमें घर की बहुत ज़्यादा याद आती है, लेकिन इस भाजपा सरकार ने तो हमारा भविष्य ही खत्म कर दिया है हरियाणा में, तो हम क्या करें, हमें तो बाहर ही जाना पड़ेगा।
माइग्रेशन, एम्प्लॉयमेंट आपको लगता है मुद्दे हैं?
लेकिन जब मैं बाहर था, मैंने देखा कि है मेरी सारी युवा शक्ति वापस आके काम करने के लिए तैयार है। हमें बस एक ऐसी सरकार चाहिए जो युवा शक्ति की, युवा लोगों की आवाज़ उठाए। इसलिए मैं यहाँ हूँ और अपने हरियाणा वासियों की, कैथल वासियों की आवाज़ उठाना चाहता हूँ, उनकी ज़िंदगी बेहतर बनाना चाहता हूँ और एक बेहतर हरियाणा कल के लिए बनाना चाहता हूँ।
आपके पिता को लेकर ये कश्मकश थी कि क्या मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, उस फेस में उनका फेस भी एक एक फाइट में बताया गया, कुमारी शैलजा, भूपेंद्र हुड्डा और सुरजेवाला, ये तीन नाम चर्चा में थे। आप, आपका इस पर क्या कहना है, आपको क्या लगता है?
कांग्रेस पार्टी के पास अनेक ऐसे बड़े लीडर हैं जो हमारा प्रांत चला सकते हैं, जिनको लगता है हमारे पास इतना अनुभव है, जिनके पास खुद का सपोर्ट बेस है। भाजपा सरकार में कोई बड़े लीडर ही नहीं है, सिर्फ मोदी जी, शाह जी, जो वो निर्णय ले लेते हैं कि ये व्यक्ति पहले फर्स्ट टाइम एमएलए भी हो, अगर ये अच्छा पपेट बनेगा हमारा, जो भी हम कहेंगे वैसी सरकार चलाएगा, उन्हें मुख्यमंत्री बना देते हैं, उन्हें मंत्रियां बना देते हैं, फिर सरकार तो चलती नहीं। आप राजस्थान की स्थिति देख लो, फर्स्ट टाइम एमएलए जी को हाँ, वहाँ मुख्यमंत्री बना दिया, उन्हें सरकार चलानी आती नहीं, समझ नहीं है कि हमारे पूरे राजस्थान के अलग-अलग हिस्से कैसे चलते हैं। यहाँ भी जब मनोहर लाल खट्टर जी या नायब जी खुद मुख्यमंत्री बने, उन्हें इतना कोई एक्सपीरियंस अनुभव तो था नहीं, मंत्रालय कैसे चलाते हैं, मुख्यमंत्री कैसे काम करते हैं। तो आज के दिन भी अगर आप उनसे प्रश्न पूछ लो हरियाणा के बारे में, हरियाणा चलता कैसे, हो सकता है वो आपको बता ना पाए। कांग्रेस पार्टी में ऐसे ऐसे नेता है जो सारे के सारे खुद अपने प्रांत चला सकते हैं। कौन चलाएगा ये निर्णय कांग्रेस पार्टी के हाईकमान राहुल जी, सोनिया जी, मल्लिकार्जुन खड़गे जी लेंगे। हम तो कांग्रेस के सिपाही ही हैं।
पर रणदीप सुरजेवाला पर विचार करना चाहिए कांग्रेस हाईकमान को।
जो भी विचार कांग्रेस हाईकमान करेगी वो उन पे है। हर एक, हर एक लीडर के पास, हर एक एमएलए के पास हक होता है कि वो जाए कांग्रेस पार्टी को और बोले कि मुझे लगता है मैं मुख्यमंत्री बन सकता हूँ, मैं बहुत बढ़िया सेवा कर सकता हूँ लोगों की और अपने हरियाणा का नाम रोशन कर सकता हूँ, और उसके हिसाब से हमारा हाईकमान निर्णय लेता है।
आदित्य जी, एक ये कहा जाए, कैथल में क्या सुरजेवाला परिवार ही, आदित्य सुरजेवाला ही कांग्रेस के पास ऑप्शन थी, या आपको लगता है कि इन परिवारवाद के इल्जामों से बचा जा सकता था कैथल में?
आप कैथल में गली गली में जाइए, हर गांव में जाइए, सब आपको कहेंगे जो आदित्य ये आया है, हमारे बीच में रहा है, सुख दुख में रहा है, हमारी बात सुनता है। उनको लगता है कि ये एक युवा चेहरा है जो हमारे कैथल की सेवा अगले पाँच नहीं अगले पचास साल कर सकता है, हमारे कैथल को भी बहुत आगे लेकर जा सकता है। और राहुल गांधी जी खुद भी कहते हैं, उनके आशीर्वाद के साथ ही हमें टिकट मिली। वो चाहते हैं कि एक नया युवा ब्रिगेड, जैसे राहुल गांधी जी की पहले भी होती थी, फिर से एक नए यूथ के चेहरे लेकर आ पाए, क्योंकि कांग्रेस पार्टी को हमें जवान रखने की ज़रूरत है, तभी कोई पार्टी चलेगी। आज के दिन भी पूरे भारत में पचास प्रतिशत से ज़्यादा लोग तीस की उम्र से कम के हैं, तो जब तक हम युवा चेहरों को आगे नहीं लेकर आएंगे, वो युवा की आवाज़ नहीं उठा पाएंगे और हम पचास प्रतिशत तो अपनी पॉपुलेशन की आवाज़ ही नहीं सुनेंगे। तो इसलिए राहुल गांधी जी ने निर्णय लिया था कि आदित्य बहुत अच्छी तरह बोलता है, लोगों की बात सुनता है, लोगों के बीच में खुशी रहता, खुशी से रहता है और लोगों की सेवा करना चाहता है, तो उसे ये चांस दिया जाए, ये अपॉर्चुनिटी दी जाए। बिकॉज कैथल के भी सारे वासी बोल रहे थे कि हमें लगता है आदित्य काम करेगा, जैसे रणदीप जी ने किया था उससे ज़्यादा काम करके दिखाएगा।
नतीजे आपको क्या लगते हैं? मेरा आखिरी सवाल, नतीजे क्या लगते हैं बीजेपी के? तो लीला राम जी कह रहे हैं कि दस हजार से उनकी जीत होगी।
हम बोल रहे हैं कांग्रेस पार्टी हरियाणा में सत्तर सीट से ज़्यादा लेकर आएगी और मैं आपसे वायदा करता हूँ कि हम कैथल की सीट भी उनमें से एक सत्तर सीट होएगी जो हम जीत के आएंगे। और फिर मैं वादा करता हूँ अगले पाँच साल तो अगले पाँच साल तो विधायक तो हम पाँच साल के लिए बनते पहले हम लोगों की सेवा करके दिखाएंगे, अपने कैथल का नाम एक बार फिर से रोशन करके दिखाएंगे। शुक्रिया जी।